Hello friends, welcome to Surjeet biologytricks biology easier. आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट larvae को याद करने की बहुत ही आसान से ट्रिक के बारे में, जो कि यूजफुल है हमारे मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशंस के लिए। तो आइए पढ़ते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum Coelentrata के लार्वा की। तो बात करते हैं Coelentrata, ठीक है ना, सीलेंट्रॉन कैविटी पाई जाती है इनमें। तो इनमें लार्वा पाया जाता है। पहली बात किसमें पाया जाता है? ओबेलिया में, दूसरा ऑरेलिया में। तो पहला लिख लेंगे लार्वा ऑफ ओबेलिया, दूसरा हो जाएगा larva of Aurelia, larva of Aurelia, ठीक है। इन दोनों के कॉमन नेम्स भी हैं, तो कॉमन नेम लिख लेंगे। ओबेलिया को बोलते हैं sea anemone, sea anemone, anemone, ठीक है। और ऑरेलिया को बोलते हैं जेली फिश, क्या बोलते हैं? जेली फिश। अब बात करते हैं इन दोनों के लार्वा का। ओबेलिया का लार्वा होता है प्लेनुला और ऑरेलिया का लार्वा होता है एफायरा। अब बारी आती है ट्रिक याद करने की। तो सबसे पहली ट्रिक है ओ पी ए ई। क्या है? ओ पी ए ई। इसका मतलब क्या होता है? ओ से हो जाएगा ओबीलिया, पी से हो जाएगा प्लैनुला, ए से हो जाएगा ऑरीलिया और ई से हो जाएगा एफायरा, एफायरा, जो कि हिंदी में हो जाएगा उपाय, उपाय, ठीक है दोस्तों। अगर पुरानी ट्रिक समझ में नहीं आई तो दूसरी ट्रिक है दोस्तों ओबे सी प्लान और जेलीफेरा। ओबे, ओबे, ओबे सी प्लान, सी प्लान और जेलीफेरा, जेलीफेरा। तो इसे डिकोड कैसे करेंगे? ओबे सी प्लान और जेलीफेरा। ओबे मतलब होता है ओबेलिया, सी मतलब होता है सी एनिमोन, प्लान मतलब होता है प्लानुला, प्लानुला लार्वा। फिर आगे बात करते हैं और से क्या मतलब होता है? और से होता है ऑरेलिया, जेली होता है जेली फिश, सब जानते हैं जेली फिश। फेरा होता है एफायरा, फेरा एफायरा लगभग सिमिलर लग रहा है, राइमिंग लग रहा है, तो फेरा एफायरा। ये थी सिंपल सी ट्रिक लार्वा और Coelentrata याद करने की। अगला phylum है दोस्तों टीनोफोरा। टीनोफोरा, इसमें एक ही लार्वा पाया जाता है, सीडीपिड। क्या कहते हैं? सीडीपिड, सीडीपिड कहते हैं इसको। इसको कैसे याद करेंगे? तीनों पिद्दी। क्या याद करेंगे? तीनों पिद्दी। तीनों पिद्दी मतलब तीनों से हो जाएगा टीनोफोरा और पिद्दी मतलब हो जाएगा सीडीपिड। ये था हमारा टीनोफोरा का लार्वा। दोस्तों अगर ये ट्रिक आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like करें, share करें, subscribe करें, ढेर सारा प्यार दें। कोई भी ट्रिक बनानी हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें, कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें। Thank you.